नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं प्राइम tv इंडिया। वक्त हो चला है कुछ खास खबरों का। बाराबंकी में शराब कांड केस के बाद से पुलिस ने हरकत में आकर अपनी धरपकड़ तेज कर दी है। इसी क्रम में प्रशासन को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल पुलिस ने चेकिंग के दौरान एक ट्रक में शराब छुपा लिए जा रहे दो तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस को उनके पास से चालीस लाख रुपए की कीमत वाली तीन सौ पेटी शराब बरामद हुई है। बाराबंकी के पुलिस अधीक्षक अजय साहनी ने बताया कि इस मामले की जांच करके कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
ये सफदरगंज में तीन सौ से ज़्यादा पेटियां अंग्रेजी शराब की पकड़ी गई है और एक बड़ा ट्रक बरामद हुआ है। चालीस लाख से ऊपर का पूरे माल की ट्रक सहित और कीमत ज़्यादा ही है और ये हरियाणा से बिहार ले जाने की प्रथम दृष्टया सूचना प्राप्त हुई थी। दो व्यक्ति गिरफ्तार किए गए हैं और अग्रिम पूछताछ की जा रही है। जहां से ये माल आ रहा था, जिस भी फैक्ट्री से निकला था, वो जिनके जिनका इन्वॉल्वमेंट है सबके खिलाफ कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगातार दूसरी बार देश में जीत दर्ज करने के बाद शपथ ग्रहण ली। उन्होंने अपने शपथ ग्रहण समारोह के बाद किर्गिस्तान गणराज्य के राष्ट्रपति सुरोनबे जीनबेकोव के साथ द्विपक्षीय बैठक की। साथ ही उन्होंने श्रीलंका के राष्ट्रपति मैत्रीपाला सिरिसेना से भी मुलाकात की। पीएम मोदी ने दोनों नेताओं से अपने देशों के बीच आर्थिक और सामाजिक सहयोग बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा की। वाइस एडमिरल करमबीर सिंह ने चौबीसवें नौसेना प्रमुख के तौर पर कार्यभार ग्रहण कर लिया है। पद संभालने के बाद उन्होंने कहा कि मेरे पूर्ववर्तियों ने यह सुनिश्चित किया है कि नौसेना की नींव काफी मजबूत है और यह नई ऊंचाइयों को छू रही है। साथ ही उन्होंने ये भी दावा किया कि वह राष्ट्र को ऐसी नौसेना प्रदान करेंगे जो मजबूत, विश्वसनीय और समुद्री क्षेत्र में सुरक्षा तैनाती का सामना करने के लिए तैयार हो। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
विधायक बैजनाथ रावत की तरफ से सत्रहवीं लोकसभा में बीजेपी पार्टी और माननीय नरेंद्र मोदी जी को उनकी जीत के लिए ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं। हम यही आशा करते हैं कि आप देश को विकास के पथ पर ले जाने के लिए हमेशा अग्रसर रहें।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आजमगढ़ के सरकारी अस्पताल में डॉक्टर की बड़ी लापरवाही सामने आई है। डॉक्टर ने रेप पीड़ित युवती का मेडिकल कराने से इनकार कर दिया, जिसके बाद परिजनों ने अस्पताल परिसर में ही हंगामा शुरू कर दिया। हंगामे का वीडियो वायरल होने पर सी एम एस ने दूसरे डॉक्टरों को मेडिकल करने के आदेश दिए हैं। वहीं एस पी का कहना है कि रिपोर्ट के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। बागपत रेलवे स्टेशन पर दिल्ली से सहारनपुर जा रही ट्रेन में बड़ा हादसा हो गया। सहारनपुर पैसेंजर ट्रेन में चढ़ने की कोशिश में एक युवक ट्रेन के नीचे आ गया, जिसमें उसके दोनों पैर कट गए। मौके पर पहुंची पुलिस युवक को सी एच सी ले गई, जहां इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई। फिलहाल पुलिस हादसे की जांच में जुटी है।
आजमगढ़ में पुलिस ने गुजरात के सूरत में हुए अग्निकांड हादसे को लेकर चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान उन्होंने आग बचाव के लिए रोकथाम की जानकारी दी। वहीं इस अवसर पर एस पी त्रिवेणी सिंह के साथ अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। लखनऊ के थाना चौक में अज्ञात कारणों के चलते एक युवक की मौत हो गई। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और साथ ही पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर ही मामले की कार्रवाई की जाएगी। लोकसभा चुनाव में बीजेपी को पश्चिम बंगाल में अप्रत्याशित जीत के बावजूद भी केंद्रीय मंत्रिमंडल में मिशन बंगाल की छाया नजर नहीं आई। बता दें, पश्चिम बंगाल कोटे के केवल दो राज्य मंत्री ही केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किए गए हैं। सूत्रों के मुताबिक बहुत अनुभवी चेहरे नहीं होने की वजह से मोदी सरकार में बंगाल को अपेक्षित प्रतिनिधित्व नहीं मिल पाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पिछली सरकार में विदेश मंत्रालय की जिम्मेदारी संभालने वाली सुषमा स्वराज ने मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल में मंत्रियों की शपथ के बाद ट्विटर पर एक संदेश लिखा, जिसमें उन्होंने पीएम मोदी को तहे दिल से धन्यवाद दिया। दरअसल मोदी के दूसरे कार्यकाल में मंत्रिमंडल में पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज को जगह नहीं मिल सकी है।